बेट मतना च्छेतर में मारपीट का एक वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हुआ था जहां कुछ रसुगदार और कुछ लोग मिलकर एक यूवक को बेलट से पीट रहे थे शोसल मीडिया पर जमकर वारल हो रहे वीडियो के बाद पीडित की शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्जकर जाँ शुरू कर दी है वहीं पीडित का कहना है कि इस मामले में उची धरा न लगा कर पुलिस ने उन्हें गिरफतार नहीं किया है जिसके वज़े से उन पर अब भी जानलेवा हमले का खत्रा बना हुआ है अब परिवार के सदद से इस डर से अपने खेत पर भी नहीं जा रहे हैं वहीं पीडित अब भी चलने फिरने की इस्तिधी में नहीं है मामला बेट माथाना शेत्रे के गाउं सांगवी और मेथवारा का है गुंडा गर्दी का एक वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हुआ था जिसमें कुछ बदमाच मिलकर एक युवक को पीट रहे थे वीडियो में दिख रहे जिस युवक के साथ मारपिट हो रही उसका नाम केलाश परमार पिता मोहन परमार निवासी सांगवी है पीडित केलाश परमार ने बताया कि वह अपनी लड़की माही वर लड़के परजीत को साथ लेकर ग्राम मेठवाडा इस्थीत अपने खेत पर खाद उठाने गए थे तथा मेरे बच्चे खाद उठा रहे थे तभी मेरे खेत पड़ोसी आए और मुझे बोले कि तुने मेरे गियों की फसल को पेरों से रोन दिया तो मैंने कहा कि मैंने तुम्हारी कोई फसल नहीं रोन दी तो तीनों मुझे गालिया देने लगे मैंने उन्हें गालिया देने से मना किया तो वहाँ पर सोरंबाई पती रामसिह व किरन भी वहाँ आ गई फिर जितेन अर्जुन रामसिह सोरंबाई व किरन ने मुझे बेल्ट लकडी और लाद भूसों से पीटा बैटमा इंदौर से राजन सुर्यवन्शी की रिपोर्ट हम मगेती खाद बढने गए तो उन्यों आके बोला कि तुम केटी खाद उडाने क्यों आ आए तो हमने बहुआ ओअने सकते हां कृदर जान संवान है हमारे और का नाह more in remote जान समान से मांने की डंकी देखे ifferेरakte जाटा मारे या मेरा फोट दिया वाधे मेरी यह थो जिद अर्जुन पर इसका बत्चा था एक चोटा बड़ा मेका उसनी बॉला खाली मां उब्बा था मिन क्यों रख रव सेडे क्यों फाड़िया तो के के नी मेन कुछ निफाड़िया निब यसा एक लाट एक यीत मही था उने से रहें मेर को यसे मार्यात आते तोड़ दिया मेरा अच्छा तो पेले भी विया नी पेला भी तीसरी गटना है जारी अपना हमी थोड़ी गंठे दो गंठे जावन आई जाए सग्डा सबाइचा नाठिया में अलू सुकारी हमार को देख के आ करीब में तीन बज़े के संतिंग खेत पे गया था धाई तीन बज़े में खाद की दो बोरी लेके गया था खाद उड़ाया मैंने डाला खेत के अंदर दो बोरी डाल दी तिसरी बोरी डाल रहा था और उसमें से थोड़ा सा खाद निकाला मैंने और उसमें फिर ये वो अर प्रिमी छान देते हैं और तेरा मटर कर देते हैं कामी खतम कर दें तेरा तो यूंभी ज्यादा चल रही है अब मेरे ग्यों में गाड़ीयों निकाल बच्चा के भगा में और मेरा बच्चा और एक बच्ची 10-11 साल की थी और बच्चा भी लगभग 10-11 साल से थोड़ा बहुत कम होगा वो छोटा बच्चा और बच्ची बढ़ी है अब दोनों बच्चे जान भगा के हम तीनों भागे मुबाइल मेरा बच्चे के हाथ में था फिर वहाँ से करीब करीब मेरे खेट से करस्ना राजपूत के खेट में मुझे पकड़ लिया और वहाँ करस्ना राजपूत वो बिक्रम सींग पिता जाती राजपूत इनके खेत में मेरे को इतना मारा इनने लकडी से ठोंसे ठोंसे और पाइप लोया का पाइप भी था और एक प्लास्टिक का पाइप भी था और बेल्टे से मारा यह तीन लोग तीन और तीन अदमी छे जने थे मेरे साथ में साड़े चार से पांच के घटना है यह और मेरे को स्ट्ट हमारा इनने के बेहोसी के आहलत में मतलब जान से मारने के लिए और इनका जान घ्ट्रमार ने आज किसी ने मेरी ने की गई और मेरी जान पर आज भी खत्रा बनी हुई है और एक मेरा मामा का भी हाथ है इसके अंदर और उन्हीं ने इसी का पर जागे यह इन दोनु यह मेठवाड़ा के निवासी यह च्छे और यह जो सांगवी का है यह मेरा मामा है मैया राम ह्यां और कोन्सी जाती का घ्र हमार है और यह चमार है और जब यह जिस जमीन पे te 정부 के पास मेरे पूछा मैंसियों प्यथायश बतानी नहीं हुई है तेले भी विवाद हुआ हाँ विवाद सर उसके एक साल भर पेले से ज्यादा चल रहे हैं और यह मेरा बच्चा था साथ में इसने थोड़ी सी अबी भी मेरे साथ इत्ती बड़ी घटना होने के बाद भी इन लोगों ने मतलब कानूनी कारवई नीकी पुलिस वाले ने और दबाओ डाल के हम लोगों को डरा धंका रहे हैं इसे क्यों कर रहे हैं पेसे भरे साब पुलीस सुनने को तयार नहीं है अब का नाम मतलब केलास सब्सक्राइब निवासी सांगवी का हूँ और मेरा सांगवी और मेठवाड़े के जो कांकड की सिमान कंका में नकित्ती बार तेसलदार साब को बोलाक साथ इस रगड़े को खतम करवाई है कल से हमारी जान पर खत्रा बनी मेरे परिवार दिनांग चार बारा दोजार तेस को फर्यादी केलाश परमार ने थाना आकर रिपोर्ट दर्ज कराई की ये अपने लड़के और लड़की के साथ में खेत पर गया हुआ था खाच छड़कने के लिए खाच छड़कने के दौरान पड़ोसी खेत के जो मालिक हैं जितेंद्र, राम अरजुन, सौरम भाई और किरण इनके द्वारा फसल रोंदने की बात कही गई तो इनके द्वारा जो पिडित है क्यलाश परमार द्वारा बताया गया कि मेरे द्वारा फसल में रोंदने की कारवाई नहीं की गई इसी बात को लेकर इनमें आपस में जो है गाली गुपता कर लड़ाई जगड़ा हुआ जिसमें पिडित को क्यलाश परमार को आरूपी गणाउं द्वारा बैल्ट से लकडी से और हाथ गुसों से मार्पिट की गई थी जिस पर थाना बेटमा में धारा 323 294 534 IPC का अपरात पंजीवत किया गया था प्रकण में विवेशना कर आरूपियों को नोटिस पर छोड़ा गया मानी नयाले के आदेश पर आरूपियों प्रकण में विवेशना पूर्ण कर चुकी पीडित जो था उसके मेडिकल रिपोर्ट और एक्सरे रिपोर्ट में फ प्रकण में जो है विदी संगत कारवाई की गई है और प्रकण में विवेशना पूर्ण कर चालन मानी नयाले में प्रस्तुत किया गया है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले